Metabolism टीवी में आपका स्वागत है, आपका सही जानकारी का स्रोत metabolism और स्वास्थ्य के बारे में। क्या अनियमित मासिक धर्म का मतलब चयापचय के साथ समस्याएं हैं? मैं Frank Suárez हूं, मोटापा और चयापचय में विशेषज्ञ। मैं आपसे महिला में अनियमित मासिक धर्म का क्या अर्थ है, इस विषय पर एक क्षण के लिए बात करना चाहती हूं। जब एक महिला का मासिक धर्म अनियमित होता है, जिसका मतलब है कि यह निश्चित अवधियों में नहीं आता, लगभग सभी समान 28, 29, 30 दिनों की अवधियों में, इसका मतलब है कि चयापचय के साथ गंभीर समस्याएं हैं। यह महिलाओं में एक बहुत ही सामान्य विशेषता है जो अधिक वजन वाली होती है, जो मोटापे से ग्रस्त होती हैं, उनमें अनियमित मासिक धर्म होना, और यह भी एक बहुत ही अच्छी खबर होती है जब हम एक ऐसी महिला का मासिक धर्म नियमित करने में सफल होते हैं जो अधिक वजन वाली होती है, क्योंकि जिस क्षण उसका मासिक धर्म नियमित होता है, इसका मतलब है कि उसका चयापचय पूरी तरह से नियंत्रित है, ये फिर से सिंक्रनाइज हो गया है। मैं इस विषय को समझाने के लिए एक पल के लिए ब्लैक बोर्ड पर जा रहा हूं। ध्यान दें, हम पुरुष भी महिलाओं की तरह मोटापे से जूझते हैं, लेकिन वजन कम करने के मामले में महिला के लिए हमेशा पुरुष की तुलना में यह बहुत अधिक कठिन होता है। Metabolismo टीवी में कई एपिसोड हैं जहां मैं समझा रहा हूं कि क्यों, लेकिन वास्तविकता यह है कि महिला हमेशा वजन कम करने के मुद्दे पर पुरुष की तुलना में बहुत अधिक संघर्ष करती है। क्यों के विवरण में जाए बिना आइए अनियमित मासिक धर्म के विषय पर थोड़ा चर्चा करें कि इसका क्या अर्थ है और इसे हल करने के लिए क्या किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, जब मासिक धर्म अनियमित होता है तो इसका मतलब है कि एक महिला का मासिक धर्म चक्र एक प्रजनन चक्र है। जब एक महिला अभी तक मेनोपॉज में नहीं होती है तो उसे अभी भी उसका मासिक धर्म होता है, क्योंकि ये एक चक्र के भीतर होता है, वह चक्र शरीर के भीतर होता है। जब कोई महिला अधिक वजनी होती है तो उसके साथ मुख्य बातें जो होती हैं उनमें से एक ये है कि वह गर्भवती नहीं हो सकती, और इसका कारण यह है कि उसका मासिक चक्र अनियमित होता है। और दूसरी बात यह है कि वह आसानी से वजन भी नहीं घटा सकती, और यह भी एक संकेत है कि मासिक चक्र विकृत है। जब मासिक धर्म का चक्र वास्तव में अनियमित होता है तो इसका स्पष्ट मतलब है कि चयापचय में कुछ समस्या है। अच्छी खबर यह है कि इस सब को नियमित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, जब एक महिला के शरीर में अतिरिक्त वसा होती है तो अनियमित मासिक धर्म अपनी लय खो देता है। मैं ये समझाने के लिए विस्तार से शुरू करूंगा कि जीवन में सब कुछ मासिक धर्म सहित वास्तव में एक चक्र है। निश्चित रूप से एक चक्र होता है जो जन्म लेने, बढ़ने और मरने का चक्र है, और अगर हम इसे एक क्रिया चक्र में डालें और इसे यहाँ देखें तो आप कहेंगे जन्म लेना, बढ़ना और मरना, जो शुरू करना, बदलना और रुकना के समान होगा।
यहाँ क्या हो रहा है? एक पेड़ बढ़ता है, जन्म लेता है, बढ़ता है और मर जाता है, और वही चक्र मासिक धर्म को भी अनुसरण करना चाहिए। मासिक धर्म जीवन के उन चक्रों में से एक है जिसमें यह वक्र होता है, जहां यह एक बिंदु पर शुरू होता है, एक अधिकतम तक बढ़ता है, घटता है और गायब हो जाता है। क्या हो रहा है? हर महीने, हर तीस दिनों में, हर अट्ठाईस दिनों में महिला पर निर्भर करता है। अट्ठाईस से तीस दिनों के बीच में कहीं वास्तव में एक मासिक धर्म चक्र होगा। इस चक्र में क्या हो रहा है? तो जो इस चक्र में होता है वह यह है कि यहाँ से चक्र शुरू होता है, जहाँ महिला विकास के चरण में अधिक होती है, जहाँ वह पहले से ही अपने अंडाणुओं का उत्पादन कर रही होती है। उन अंडाणुओं में से जो निषेचित हो सकते हैं, और जब यह बढ़ता है, जब यह यहाँ इस बिंदु पर पहुँचता है जो अधिकतम है, यहाँ अंडाणु होते हैं, अंडाणु। इस प्रक्रिया में हम देख सकते हैं कि कैसे विकास की यह यात्रा अपने चरम पर पहुंचती है। वे अंडे जो इस समय कुछ छोटे अंडों की तरह होते हैं, यहाँ पर पुरुष के शुक्राणु द्वारा निषेचित हो सकते हैं। अगर वे निषेचित हो जाते हैं तो यहाँ एक बच्चा निकलेगा, लेकिन अगर वे निषेचित नहीं होते हैं तो ये अंडे शरीर जो करता है वह इन्हें बाहर फेंक देता है, और जब इन्हें फेंका जाता है तो इसे मासिक धर्म कहा जाता है। यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। मासिक धर्म कुछ नहीं बल्कि शरीर द्वारा उसे हटाने की प्रक्रिया है जिसका उपयोग नहीं किया गया। इसलिए चक्र एक चक्र है जो इस विचार से शुरू होता है कि हम गर्भधारण कर सकते हैं, एक चरम पर पहुंचते हैं, कुछ उपलब्ध अंडाणु होते हैं, गर्भधारण होता है, यदि नहीं हुआ तो यह निकाल दिया जाता है और मासिक धर्म कहते हैं। जब एक महिला का मासिक धर्म नियमित होता है तो क्या होता है? वजन कम करना बहुत आसान है। जब हमें उदाहरण के लिए प्राकृतिक स्लिम मिलता है, एक महिला से पूछते हैं उसका मासिक धर्म चक्र कैसा है, वह जवाब देती है कि यह मासिक धर्म चक्र हर दो तीन महीने में जब मन करता है गांठों के साथ अत्यंत पीड़ादायक होता है। हम पहले से जानते हैं कि हमारे हाथों में metabolism से जुड़ी समस्या है, क्योंकि यही सबको नियंत्रित करता है। चयापचय उसे कहा जाता है जो आपका शरीर ऊर्जा बनाने के लिए करता है, जीवित रहने के लिए। जब चयापचय असंतुलित होता है तो जैसे मासिक धर्म चक्र शरीर के हार्मोनल हिस्से से संबंधित होता है, तो ये ऊर्जा को प्रभावित करता है। ऊर्जा चयापचय द्वारा उत्पादित ऊर्जा का निर्माण हार्मोनल सिस्टम को प्रभावित करता है। हार्मोनल सिस्टम कैसे प्रभावित होता है, क्या हम इसे एक पल के लिए देखेंगे? ध्यान दें और इसे कैसे हल किया जाता है जो सबसे ज्यादा अनियमित मासिक धर्म का कारण बनता है। वन, वजन कम करने में कठिनाई और स्पष्ट रूप से गर्भधारण करने में कठिनाई। गर्भधारण करने में कठिनाई यह है कि जब एक महिला अत्यधिक कार्बोहाइड्रेट, परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट का सेवन करती है, हम चीनी, चावल, ब्रेड, मक्का, मिठाई, दूध, चॉकलेट की बात कर रहे हैं।
ये परिष्कृत खाद्य पदार्थ जो हम उन्हें ई प्रकार के खाद्य पदार्थ कहते हैं, जो मोटा करते हैं या जिन्हें हम डायबिटीज़ की किताब में डायबिटीज़ नियंत्रण के दुश्मन खाद्य पदार्थ कहते हैं। इस प्रकार के खाद्य पदार्थ जल्दी ग्लूकोज में बदल जाते हैं। जब ये ग्लूकोज बनते हैं तो शरीर को इंसुलिन उत्पादन के लिए मजबूर करते हैं। परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट की अधिकता से ग्लूकोज बढ़ेगा, ग्लूकोज बढ़ने पर इंसुलिन भी अधिक होगी। क्या हो रहा है? इंसुलिन हार्मोन है, हार्मोन शक्तिशाली होते हैं, पर सभी एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा करते हैं। क्या हो रहा है? नियमित मासिक धर्म होने के लिए एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन के बीच एक संतुलन होना चाहिए, जो दो हार्मोन हैं जो मुख्य रूप से मासिक धर्म और निषेचन को नियंत्रित करते हैं, एक महिला की गर्भवती होने की क्षमता को प्रभावित करते हैं। यह संतुलन अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो एस्ट्रोजन, जो कि एक महत्वपूर्ण हार्मोन है, और प्रोजेस्टेरोन दो अत्यंत महत्वपूर्ण हार्मोन हैं जो महिला के यौन प्रजनन प्रणाली को नियंत्रित करते हैं। लेकिन जब बहुत अधिक इंसुलिन होता है तो क्या होता है? वास्तव में इंसुलिन की अधिकता इन दोनों के साथ दखलंदाजी करने लगती है। जब अधिक कार्बोहाइड्रेट के कारण ये दोनों हस्तक्षेप करते हैं तो स्वतः अनियंत्रित हो जाते हैं और मासिक चक्र खोता है। हम जो चीज़ नेचुरल स्लिम में लगातार देखते हैं वह ये है कि हमारे पास एक मोटी महिला आती है, उसने सब कोशिश की है, कपड़े उसके काम नहीं आते, वह ऊर्जा से रहित है। हम उसे चयापचय की बहाली की प्रणाली करने के लिए कहते हैं, हम उसके शरीर को फंगस से साफ करते हैं, हम उसे हार्मोनल सिस्टम के नियंत्रण के लिए सप्लीमेंट्स के साथ मदद करते हैं। सप्लीमेंट्स जैसे कि रिलैक्स, लिम्प, जो थायराइड को अच्छी तरह से काम करने में मदद करते हैं और स्वतः ही इंसुलिन की अधिकता नहीं रहती। इंसुलिन की अधिकता नहीं होने के कारण, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट की अधिकता नहीं है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन के साथ संघर्ष समाप्त हो जाता है। जब प्रोजेस्टेरोन का एस्ट्रोजन से संघर्ष समाप्त होता है, वह महिला जो मासिक धर्म नहीं करती थी या जो केवल एक हज़ार में सौ या अनियमित रूप से या खून के थक्कों के साथ मासिक धर्म करती थी, फिर एक चक्र में आ जाती है जहां मासिक धर्म बढ़ता है, घटता है और मर जाता है, बढ़ता है, घटता है और मर जाता है और घड़ी की तरह नियमित हो जाता है, यानी हर 28 दिनों में आता है बिना दर्द के। और जो दूसरी चीज़ होती है जो बहुत सुंदर है, वह यह है कि वह महिला पहली बार वजन कम कर सकती है, क्योंकि जब तक इंसुलिन की अधिकता होती है वजन कम करना असंभव है, क्योंकि इंसुलिन की अधिकता वसा के निकास को अवरुद्ध कर देती है। शरीर वसा नहीं छोड़ सकता अगर इंसुलिन की अधिकता है। तो जब कोई व्यक्ति चयापचय पर नियंत्रण लगाता है और इसे ठीक करता है, जैसा कि metabolism की शक्ति पुस्तक में या यहाँ तक कि डायबिटीज़ बिना समस्याओं की पुस्तक में बताया गया है, तो आप स्वतः ही इस पर नियंत्रण लगा देते हैं। और ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप एक महिला हैं और गर्भवती नहीं होना चाहती और कार्बोहाइड्रेट काटना शुरू करती है, चयापचय को बहाल करती है, तो सबसे सुरक्षित संभावना है कि आप गर्भवती हो सकती हैं। तो अगर वह आग से खेल रहा है, सावधान रहें, क्योंकि वह उपजाऊ हो जाएगा। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है।